Hello students, myself Dr. Ashish Shrivastava and today we will discuss one very important topic of super class Tetrapoda, that is class Reptilia. आज का जो लेक्चर है वो केवल और केवल हम डिस्कस करने वाले हैं एक सिंपल सी क्लास पर जो सुपर क्लास टेट्रापोडा के अंदर आती है, यानी कि टेट्रापोडा सुपर क्लास की सेकंड नंबर पर आने वाली क्लास जिसको हम Reptilia कहते हैं। तो Reptilia क्लास के बारे में मैं आज के इस लेक्चर में आपको वो सभी कॉमेंट्स याद कराऊंगा, वो सभी कॉमेंट्स आपको बताऊंगा जो NEET एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि वो एनसीईआरटी में दिए गए हैं। और साथ में Reptilia क्लास के अंदर आने वाले बहुत सारे ऐसे examples जो आप एनसीईआरटी में पढ़ते हैं उनको याद रखना along with their common name आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो आज फिर से अपने इस लेक्चर में हमेशा की तरह मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक दूंगा, एक सिंपल सी स्टोरी सुनाऊंगा और उसके थ्रू आपको Reptilia क्लास के अंदर आने वाले सभी examples को along with their common name आपको याद कराऊंगा। तो आपको क्या करना है, आपको केवल इतना करना है कि इस लेक्चर को, एक छोटे से लेक्चर को आखिरी तक देखना है और आखिरी तक इस लेक्चर को देखते देखते आपको पूरी तरह से इस क्लास के अंदर आने वाले सभी इंपॉर्टेंट कमेंट्स और वो एग्जाम्पल जो आपको याद रखना है वो याद हो जाएंगे। तो आप इस लेक्चर को आखिरी तक देखेंगे, ये आपको याद रखना है। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं वो ये कि अगर आप मेरे इस लेक्चर को पहली बार देख रहे हैं, आप अगर पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरे लेक्चर को देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सबसे पहला काम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये लेक्चर जो CLASS REPTILIA पर बेस्ड होगा। और मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं कि जो CLASS REPTILIA है वो नाम जो Reptilia है वो कैसे ड्राइव्ड हुआ। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि Reptilia वर्ड जो है वो ड्राइव्ड हुआ लेटिन के एक वर्ड से जिसको हम रिपेयर कहते हैं। एंड रिपेयर या रैप्टम से ड्राइव्ड हुआ Reptilia, जिसका जो मीनिंग होता है वो है टू क्रीप या क्रॉल। तो क्रीप या क्रॉल का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। तो आपने अपनी लाइफ में बहुत सारे छोटे-छोटे से बच्चे देखे होंगे और जब बच्चों को आपने पाँच छः महीने की उम्र में देखा होगा तो वो लोकोमोशन कैसे करते हैं, डिस्प्लेस कैसे होते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो आपने देखा होगा, जैसा कि आपको इस मेरी बैक स्क्रीन पर एक बच्चा दिख रहा है जो कि अपने पेट के बल रेंगते हुए डिस्प्लेसमेंट या लोकोमोशन कर रहा है। आप बिलीव कीजिए कि इस तरीके से पेट के बल रेंगने की जो प्रोसेस है उसी को हम क्रीपिंग या क्रॉलिंग कहते हैं। तो Reptilia जो नाम है वो लेटिन वर्ड रेपेर या रैप्टम से आया, जिसका मीनिंग होता है टू क्रीप या क्रॉल। एंड जितने भी Reptilia क्लास के अंदर आने वाले एनिमल्स हैं उन सभी में मोड ऑफ लोकोमोशन जो है वो क्रीपिंग या क्रॉलिंग वे में होता है। यही कारण है कि हम सभी एनिमल्स को रेप्टाइल्स कहते हैं और इस क्लास को Reptilia कहते हैं। तो I hope कि आपने इस कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझ लिया होगा। कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोड ऑफ लोकोमोशन अगर क्रीपिंग या क्रॉलिंग है तो बताइए इनमें से किस एनिमल्स के लिए ये रिप्रेजेंट करता है, तो आपका आंसर होगा रेप्टाइल्स को। और रेप्टाइल्स के examples भी आपको आखिरी में याद हो चुके होंगे, तो आप ऐसे क्वेश्चंस को बहुत इजीली सॉल्व कर सकेंगे।
तो पहला कमेंट्स आपको समझ में आ गया कि Reptilia वर्ड जो है वो ड्राइव्ड लेटिन वर्ड से हुआ, जिसको हम रिपेयर या रैप्टम कहते हैं, जिसका मीनिंग होता है टू क्रीप और क्लाउ क्राउल। और जितने भी Reptilia फाइलम, अ, क्लास में आने वाले एनिमल्स हैं वो सभी क्रीपिंग या क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन रखते हैं। That is very important point. अगली इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूँ कि जितने भी एनिमल्स Reptilia क्लास में आते हैं उनमें से मोस्टली टेरिस्ट्रियल होते हैं, हालाँकि कुछ एनिमल्स एक्वाटिक भी हो सकते हैं, लेकिन most of the reptiles animal are terrestrial on the basis of their habitat. And उनकी स्किन या कह सकते हैं उनकी बॉडी की जो आउटर मोस्ट कवरिंग होती है वो ड्राई होती है और उस पर स्केल या स्क्यूट्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कमेंट है जो एम्फीबियंस से जस्ट अपोजिट है। आपने एम्फीबिया में क्या पढ़ा कि एम्फीबियंस की स्किन मॉइस्ट होती है, एम्फीबियंस की स्किन मॉइस्ट होती है और उस पर स्केल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। लेकिन रेप्टाइल्स जो एनिमल है उनकी स्किन अपोजिट है बिल्कुल एम्फीबिया से, ये ड्राई होती है और इस पर आपको स्केल या स्क्यूट्स देखने को मिलेंगे। इनकी स्किन पर या आउटर कवरिंग पर जो स्केल या स्क्यूट्स प्रेजेंट होते हैं, they made up of keratin. That is very important point. वो केरेटिन के बनी होती है, यानी कि जो स्केल्स या स्क्यूट्स इनकी आउटर मोस्ट कवरिंग पर प्रेजेंट है वो केरेटिन के बने होते हैं। और वी नो डैट कि केरेटिन एक बहुत हार्ड और हॉर्नी मटेरियल होता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको Reptilia के रिगार्डिंग याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज कि जितने भी रेप्टाइल्स एनिमल होते हैं, आपको बता देता हूं कि इनके पास एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग नहीं होती है। They do not have external ear opening. And tympanum जो इनके पास है वो रिप्रेजेंट करता है ईयर को, यानी कि टिम्पेनम या ईयर ड्रम इनके ईयर्स को रिप्रेजेंट करता है। लिम्स की प्रेजेंस की बात की जाए तो लिम्स इनके पास हो भी सकते हैं या लिम्स एब्सेंट भी हो सकते हैं, पर अगर इनके पास लिम्ब प्रेजेंट है तो वो नंबर में टू पेयर होंगे because they belong to super class Tetrapoda. यानी कि अगर लिम्स की प्रेजेंट है तो वो टू पेयर होंगे, अदरवाइज कई एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनमें लिम्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। आपको बता दूँ हार्ट, यानी कि इनके पास जो हार्ट होता है यूजुअली वो थ्री चैम्बर्ड होता है। और one of the most important and repetitive question in previous year examination वो यही है कि आपसे पूछा जाएगा कि मोस्ट ऑफ द Reptilia जो होते हैं उनमें हार्ट कैसा होता है, तो आपका आंसर होगा थ्री चैम्बर्ड। लेकिन एक एक्सेप्शनल केस है वो आपको हमेशा याद रखना है, क्रोकोडाइल्स या क्रोकोडाइलस एक ऐसा रेप्टाइल एनिमल है जिसका हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है। That is very important point. तो एक बार फिर से मैं आपको रिमाइंड करा देता हूं, मैंने आपको एक सिंपल सी ट्रिक दी थी, पी ए आर ए एम मतलब परम, एंड परम में पी का मतलब था पाइसेस, ए का मतलब था एम्फीबियंस, आर का मतलब Reptilia, ए का मतलब एवीज एंड एम का मतलब मैमल्स।
और मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको याद रखना है, बहुत सिंपल है कि जब भी आपसे पूछा जाएगा किस एनिमल में हार्ट कितने चैम्बर्ड होता है, तो आपको बहुत इजीली याद रखना है परम से कि पी मतलब पाइसेस, और जितनी भी पाइसेस होती हैं, चाहे वो क्लास कॉन्ड्रिस्थीस को बिलोंग करती हो या वो क्लास ऑस्टिस्थीस को बिलोंग करती हो, जितनी भी पाइसेस होती हैं उनमें हार्ट जो होता है वो आपको हमेशा याद रखना टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। एंड एम्फीबियंस में हार्ट थ्री चैम्बर्ड होता है, Reptilia में हार्ट थ्री चैम्बर्ड होता है, लेकिन एक एक्सेप्शनल केस आपको हमेशा याद रखना है वो क्रोकोडाइल्स है जिसमें कि हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार मैं आपको हिंट कर रहा हूं। तो क्रोकोडाइल्स में हार्ट जो है वो फोर चैम्बर्ड होता है, ये आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मैं बात करूं एवीज की, जिसमें कि बर्ड्स आते हैं तो उनमें हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, और जितने भी मैमल्स होते हैं उनमें हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है। एक और अनदर चीज जो आप याद रख सकते हैं कि अगर किसी भी एनिमल का हार्ट टू चैम्बर्ड है तो उसमें एक ऑरिकल होगा, एक वेंट्रिकल होगा, और उसमें सर्कुलेशन हमेशा सिंगल होगा। अगर किसी एनिमल के पास हार्ट थ्री चैम्बर्ड है तो उसमें दो ऑरिकल होंगे, एक वेंट्रिकल होगा, और उसमें जो सर्कुलेशन होगा वो इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होगा। अगर किसी भी एनिमल के पास हार्ट थ्री चैम्बर्ड है, यानी कि मैंने पहले बता दिया उसमें दो ऑरिकल होंगे, एक वेंट्रिकल होगा, और उसमें इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होगा। तो incomplete double double circulation found in amphibians and Reptilia, लेकिन क्रोकोडाइल्स इसका एक एक्सेप्शनल केस है, वो मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि इसके, क्योंकि इसके पास हार्ट जो है वो फोर चैम्बर्ड है, यानी कि उसके पास दो ऑरिकल हैं, दो वेंट्रिकल हैं। एबीज और मैमल्स की बात की जाए तो इनका हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है, इनमें सर्कुलेशन कंप्लीट डबल सर्कुलेशन होता है। तो ये आपको मैंने रिवाइज करा दिया, आपको याद रखना है। अब मैं बता देता हूं आपको कि जितने भी जितने भी Reptilia एनिमल्स हैं वो सभी पोइकिलोथर्म होते हैं। तो what is the meaning of poikilotherms? तो मैं आपको बता देता हूं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल। पोइकिलोथर्म्स का मतलब होता है कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स। तो आपको याद रखना है कि एम्फीबियंस की तरह रेप्टाइल्स भी cold blooded animals. And what is the meaning of cold blooded animals? तो मैंने आपको बताया था कि ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर उनके इन्वायरमेंटल टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली चेंज होता रहता है, यानी कि वो अपनी बॉडी के अंदर अपना कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर सकते, तो आप ऐसे कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी को पोइकिलोथर्म्स कहते हैं या उसको कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स कहा जाता है। तो जितने भी Reptilia हैं वो सभी कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, ये आपको याद रखना है, that is very important point. एक और इंपॉर्टेंट कमेंट जो एनसीईआरटी में डिस्कस किया गया है कि जो Reptilia एनिमल्स हैं उनमें से कुछ ऐसे रेप्टिल, Reptilia एनिमल्स हैं, यानी कि some of the reptiles like snakes and lizard. तो आपने सांप को देखा होगा, आपने छिपकली को देखा होगा, और आपने देखा होगा कि ये अपनी स्किन को एक पर्टिकुलर सीजन में रिमूव कर देते हैं, यानी कि इनकी स्किन जो है वो रिमूव हो जाती है और उसकी जगह नई स्किन इनकी बॉडी में डेवलप होती है। तो इस पर्टिकुलर कंसेप्ट के लिए एनसीईआरटी ने यहां पर लिखा हुआ है कि snakes and lizard shed their scales as skin cast, यानी कि आपने देखा होगा कि जो सांप होते हैं और जो छिपकली होती है वो एक पर्टिकुलर सीजन में अपनी स्किन को रिमूव कर देते हैं, जिसको हम लोग कॉमन लैंग्वेज में कांचुली या कैंचुली छोड़ना बोलते हैं। तो आपने देखा होगा सांप अपनी कैंचुली छोड़ता है, तो सांप की जो कैंचुली या कांचुली छूटती है दैट मीन्स कि वो अपनी स्किन को एक पर्टिकुलर सीजन में क्या कर देता है, रिमूव कर देता है। That is the very important characteristic property of some reptile animal like snakes and lizard. And जितने भी Reptilia एनिमल्स हैं they are oviparous, they are egg laying animals. तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि ये एग लेइंग एनिमल्स हैं और इनमें डेवलपमेंट हमेशा डायरेक्ट होता है। तो आपने देखा हुआ है कि जो डेवलपमेंट है वो पूरे कॉर्डेट को एक साथ लेकर बात करें तो कुछ कॉर्डेट एनिमल्स में डायरेक्ट है, कुछ कॉर्डेट एनिमल में इनडायरेक्ट है। जैसे कि मैंने यूरोकॉर्डेटा में आपको हिंट किया, सिफेलोकॉर्डेटा में आपको हिंट किया, एम्फीबियंस में आपको हिंट किया कि इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, ये सभी कॉर्डेट्स थे। और आज मैं आपको रेप्टाइल्स जब पढ़ा रहा हूं तो बता रहा हूं कि इनमें डेवलपमेंट क्या होता है, डायरेक्ट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है कि इनमें से किस एनिमल में डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है और वो एनिमल जो एग्जाम्पल्स में होंगे वो सभी कॉर्डेट हो सकते हैं। तो आपको याद रखना है कि अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है उसमें ये ऐसा एक क्लास है जिसमें डेवलपमेंट डायरेक्ट देखने को मिल रहा है। इधर आप बात करें कि जो एम्फीबियंस थे उनमें डेवलपमेंट इनडायरेक्ट था, जबकि जो सब फाइलम्स थे लाइक यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा उनमें भी डेवलपमेंट जो था वो इनडायरेक्ट था। तो जितने भी कमेंट्स मैंने आपको बताए they are very important for NEET examination. जो Reptilia के रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो सब इन्हीं कमेंट्स पर बेस्ड होंगे। फिर से मैं आपको जल्दी से रिवाइज करा देता हूं दो मिनट के अंदर। पहली इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है कि Reptilia में मोड ऑफ लोकोमोशन क्रीप या क्रॉल होता है, यानी कि मोड ऑफ लोकोमोशन के बेसिस पर ये क्रीपिंग या क्रॉलिंग करते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज, इनकी बॉडी कवर्ड होती है एक ड्राई कॉर्निफाइड स्किन से और उस पर प्रेजेंट होते हैं स्क्यूट या scales, they made up of keratin. Third important चीज आपको याद रखना है जो बहुत इंपॉर्टेंट, इनके पास एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग नहीं होती, टिम्पेनम रिप्रेजेंट करता है ईयर्स को। एंड उसके बाद इनके पास लिम्स प्रेजेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी, पर अगर प्रेजेंट होते हैं तो नंबर ऑफ लिम्स टू पेयर होते हैं। एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, इनके पास हार्ट यूजुअली थ्री चैम्बर्ड होता है, बट क्रोकोडाइल एक ऐसा रेप्टाइल का एग्जाम्पल है जिसका हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है। एंड ये पोइकिलोथर्म्स यानी कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स, इनकी बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर कभी कांस्टेंट नहीं रहता, वो एम्बिएंट या एक्सटर्नल टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली चेंज होता रहता है। तो यहां तक की कहानी तो आपको समझ में आ चुकी है। और अब आज के इस लेक्चर में हम बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन पर जा रहे हैं और वो है एग्जाम्पल्स ऑफ Reptilia. तो रेप्टाइल्स एनिमल के कुछ आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं, उनके कॉमन नेम के साथ याद रखने हैं, वैसे ही याद रखने हैं जैसे एनसीईआरटी में दिए गए हैं, क्योंकि क्वेश्चन में जो एग्जाम्पल आपसे पूछे जा सकते हैं वो कुछ भी बाहर से नहीं पूछा जाएगा, केवल एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। तो मैं आपको आज एक स्टोरी सुनाता हूं और उस स्टोरी के थ्रू मैं आपको याद कराता हूं सभी Reptilia के एग्जाम्पल्स। तो एक टीचर थे जिनका नाम था टर्की केमिस्ट्री टीचर, क्योंकि हैबिट्स के बेसिस पर वो काफ़ी टर्की किस्म के थे। तो हमारे ख्याल से मैं, मेरे ख्याल से मैं जानता हूँ कि आप सभी को टर्की का मीनिंग मालूम होगा, और अगर किसी को टर्की का मीनिंग मालूम नहीं है तो वो चैट बॉक्स पर लिखकर पूछ सकता है भाई टर्की का मीनिंग क्या होता है। तो एक केमिस्ट्री के टीचर थे जिनको हम जनरली टर्की केमिस्ट्री टीचर कहते थे। चलो मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ कि अगर कोई केमिस्ट्री का टीचर मेरे लेक्चर को देख रहा है तो प्लीज़ वो इस बात का बिल्कुल बुरा नहीं मानेगा। ये केवल एक निमोनिक्स है, ये केवल एक शॉर्ट ट्रिक्स है जिसके थ्रू मैं बच्चों को Reptilia के एग्जाम्पल से याद करा रहा हूँ। अदरवाइज केमिस्ट्री के टीचर जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग और इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत होशियार होते हैं और मैं उनकी काफ़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। लेकिन जो एक केमिस्ट्री के टीचर थे वो काफ़ी टर्की थे और वो एक कॉलेज में पढ़ाया करते थे जिसको हम क्रोको कॉलेज कहते थे। तो केमिस्ट्री के टीचर थे जो टर्की थे और वो एक कॉलेज में पढ़ाते थे जिसको हम क्रोको कॉलेज कहते थे। एक बार क्या होता है कि उन्होंने सोचा कि क्यों ना क्रोको कॉलेज को गिफ्ट में वो कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइस या आइटम्स दें, और उन्होंने डिसाइड किया कि वो क्रोको कॉलेज को गिफ्ट में क्या देने वाले हैं। एक तो टेस्टर, और टेस्टर क्या होता है तो आपने अपने घरों में देखा होगा कि इलेक्ट्रिसिटी को चेक करने के लिए हम लोग एक डिवाइस का यूज़ करते हैं जिसको हम टेस्टर कहते हैं। और उन्होंने दूसरी चीज़ जो गिफ्ट की क्रोको कॉलेज को वो था वाइपर। वाइपर भी आप सभी जानते हैं क्या होता है, एक क्लीनिंग के लिए यूज़ होने वाली एक डिवाइस होती है जिसको हम वाइपर कहते हैं। तो टर्की केमिस्ट्री टीचर ने क्रोको कॉलेज को क्या दिया गिफ्ट में, एक टेस्टर दिया और एक वाइपर दिया। अब मैं आपको बता दूँ, जब उन्होंने टेस्टर और वाइपर को गिफ्ट किया क्रोको कॉलेज को तो वो बड़े खुश हो गए और उस कॉलेज के एनुअल फंक्शन में उन्होंने दो गाने गाए, बड़े शानदार दो गाने गाए। एक गाना था नाजा नाजा, एक गाना कौन सा गाया, नाजा नाजा, और दूसरा गाना गाया हम हैं ऑल इज वेल। तो अल्टीमेटली पूरी कहानी यहीं पर खत्म होती है और आपको सभी एग्जाम्पल जो Reptilia के याद रखने हैं वो आप इजीली याद रख सकते हैं। कैसे, तो पहले कहानी को एक बार रिवाइज कीजिए। टर्की केमिस्ट्री टीचर थे जिन्होंने क्रोको कॉलेज को गिफ्ट में क्या दिया, एक टेस्टर और एक वाइपर, और उन्होंने उस कॉलेज में फिर खुश होकर दो गाने गाए, एक था नाजा नाजा और एक था हम हैं ऑल इज वेल। तो अल्टीमेटली पूरी कहानी को मैंने यहाँ पर लिख दिया है सुंदर से शब्दों में, और इस कहानी के इन शब्दों के थ्रू आपको पूरे के पूरे Reptilia के एग्जाम्पल्स मैं जल्दी से याद कराने वाला हूं। तो देखिए, Turkey chemistry teacher bring a tester and wiper in Croco college and singing Naza Naza और हम हैं ऑल इज वेल। तो देखिए कैसे याद रख सकते हैं आप सभी एग्जाम्पल को। तो टर्की के टर से आपको याद रखना है, टर्की में टी यू आर आ रहा है और उससे आपको याद रखना है टर्टल। तो टर्की के टी यू आर से आपको याद रखना है टर्टल। मैं आपको बता देता हूं टर्टल जो है वो एक कॉमन नेम है। किसका कॉमन नेम है तो मैं आपको बता दूं, टर्की के के वाई से आपको याद रखना है बहुत इंपॉर्टेंट नाम जिसको हम कीलॉन कहते हैं।
तो किलन या किलॉन जो है उसका कॉमन नेम टर्टल होता है, ये आपको पहले से पता होगा। उसके बाद केमिस्ट्री के C H E M I S से आपको क्या याद रखना है, तो केमिस्ट्री के केमिस्ट से आपको याद रखना है कमीलियन। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ केमिस्ट्री के C H E M I S से कमीलियन, और कमीलियन की स्पेलिंग होती है C H A M E L E O N. तो कमीलियन आपको याद रखना है किससे, केमिस्ट से। और ट्राई से आपको क्या याद रखना है, तो कमीलियन जो है उसको हम लोग ट्री लिजार्ड के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया कॉमन नेम। तो ट्राई से आपने क्या याद रखा, ट्री लिजार्ड। तो देखिए दो example along with their common name आपने बहुत इजीली याद रख लिए। एक तो टर्की के टी यू आर से टर्टल, और टर्टल को अपन क्या बोलते हैं, किलॉन। एंड केमिस्ट्री के C H E M I S यानी केमिस्ट से आपने याद रखा कमीलियन, एंड कमीलियन को अपन कॉमनली क्या कहते हैं, ट्री लिजार्ड। वो आपने कैसे याद रखा, केमिस्ट्री के टी आर वाई से, ठीक है ना। यहाँ पर टीचर का कोई मीनिंग नहीं है तो इसको मैं बिल्कुल सेपरेट कर देता हूं। अब आगे बढ़ते हैं। अब आपको देखना है ब्रिंग अ टेस्टर। तो ब्रिंग से आपको याद रखना एक बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जांपल जिसको हम बोलते हैं one B U N, one गैरस। तो वन गैरस जो है वो ब्रिंग से आपको याद रखना है, जिसको कॉमनली हम लोग क्रेट के नाम से जानते हैं, ये मैं यहां पर लिख देता हूं। एंड आपको याद रखना है टेस्टर के टी ई एस से टेस्ट्यूडो। तो टेस्ट्यूडो एक बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, T E S T E S T U D O, testudo. आपने टेस्टर के टी ई एस से क्या याद रखा, टेस्ट्यूडो। और हम सभी जानते हैं टेस्ट्यूडो को हम लोग कॉमनली क्या कहते हैं, तो टर्टस कहते हैं। तो टॉर्टस जो है उसका हम लोग साइंटिफिकली नाम यहाँ पर टेस्ट्यूडो वर्ड यूज कर रहे हैं। तो टेस्टर से आपने टी ई एस से क्या याद रखा, टेस्ट्यूडो, जिसको हम मोस्ट कॉमनली टॉर्टस कहते हैं। तो आपको बता दूं टर्टल और टॉर्टस जो है दोनों कछुआ हैं कॉमनली, लेकिन इन दोनों में एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर आपने वर्ड यूज किया है टर्टल और यहाँ पर आपने वर्ड यूज किया है टॉर्टस। तो टर्टल एंड टॉर्टस जो है उन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, तो मैं आपको बता दूं कि टर्टल इज वाटर ड्वेलर्स, ये पानी में पाए जाते हैं, जबकि जो टॉर्टस है वो लैंड ड्वेलर्स है, यानी कि ये ज़मीन में चलने फिरने का काम करता है। तो ये इन दोनों के बीच में एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। तो टी ई एस, टेस्टर के टी ई एस से आपने क्या याद रखा, टेस्ट्यूडो, एंड टी ओ आर से आपने याद रखा टॉर्टस। एंड नेक्स्ट मैं बता दूं वाइपर से आपको क्या याद रखना है, तो बहुत सिंपल है, वाइपर से आपको केवल वाइपर याद रखना है। तो वाइपर से हमें क्या याद रखना है, वाइपर, और इसको हम लोग कॉमनली वाइपेरा कहते हैं। तो बस ई वाइपेरा में आपको क्या करना है, वाइपेरा में आर के बाद ए लगा देना है। तो वाइपर से हम वाइपर याद रखेंगे और उसको हम कॉमनली वाइपेरा कहते हैं, बहुत इजी है। क्रोको से आपको क्या याद रखना है, तो क्रोको से आप बहुत इजीली याद रख सकते हैं, सोचिए क्या याद रख सकते हैं, क्रोकोडाइल। तो क्रोकोडाइलस हम इसको साइंटिफिकली वर्ड यूज कर रहे हैं, क्रोकोडाइलस।
और इसको हम कॉमनली क्या कहेंगे, क्रोकोडाइल। तो क्रोको से आपने याद रख लिया क्रोकोडाइलस या क्रोकोडाइल। अब कॉलेज पर आ जाते हैं। कॉलेज के सी ओ एल एल ई से आपको क्या याद रखना है, तो आपको याद रखना है calotes, C A L O T E S. College के सी ओ एल एल ई यानी कॉलेज से आपको याद रखना है कैलोट्स। एंड आपको बता दूं इसको हम लोग कॉमनली क्या कहते हैं, तो जी ई से आपको याद रखना है गार्डन लिजार्ड, तो इसको हम लोग कॉमनली गार्डन लिजार्ड के नाम से जानते हैं। तो ये भी एक एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है। उसके बाद यहाँ पर एंड और सिंगिंग का कोई मीनिंग नहीं है, ये केवल सपोर्टिंग लेटर्स हैं। उसके बाद आपको याद रखना है कि नाजा नाजा, तो नाजा नाजा से आपको क्या याद रखना है, तो नाजा से आपको केवल नाजा ही याद रखना है, पर इसको कॉमनली हम लोग क्या बोलते हैं, कोबरा। तो नाजा नाजा से आपको नाजा याद रखना है, जिसको कॉमनली हम लोग कोबरा कहते हैं, ये हम सभी जानते हैं। अब हम हैं ऑल इज वेल, तो यहाँ पर हम से आपको क्या याद रखना है, तो हम है को हम एक साथ ले लेते हैं और इससे हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल याद रख सकते हैं जिसको हम बोलते हैं हेमी डैक्टाइलस। तो हेमी डैक्टाइलस आपको हम है से याद रखना है, हेमी डैक्टाइलस। और हेमी डैक्टाइलस को हम लोग कॉमनली, कॉमनली किस नाम से जानते हैं, तो वेल से आपको याद रखना है वाल लिजार्ड, तो इसको हम वाल लिजार्ड के नाम से जानते हैं, ये आपको इजीली याद हो गया। तो हेमी डैक्टाइलस को हम लोग वाल लिजार्ड कहते हैं। अब क्या बच रहा है, ऑल इज, तो ऑल इज से आपको याद रखना है alligator, A double L I. All में ए डबल एल आ रहा है तो एलिगेटर में भी इनिशियल थ्री लेटर्स जो हैं वो ए डबल एल आ रहा है। उसके बाद आई जी, तो आपने आई लिख दिया और जी लिख दिया, तो एलिगेटर, बस ए टी ओ आर लगा दीजिए आप। तो एलिगेटर से आपने इजीली याद रख लिया, ऑल इज से एलिगेटर, और एलिगेटर को भी हम कॉमनली क्या कहते हैं, एलिगेटर ही कहा जाता है। तो ब्रैकेट में भी आपको यही चीज़ रिपीट कर देना है, एलिगेटर। तो अल्टीमेटली देखिए आपने सभी एग्जाम्पल्स को याद रख लिया जो एनसीईआरटी में दिए गए। तो Turkey chemistry teacher bring a tester and viper in croco college and singing Naja Naja, और हम हैं ऑल इज वेल। तो टर्की के टी यू आर से आपने याद रखा टर्टल, के वाई से किलॉन, एंड केमिस्ट्री के C H E M I S से आपने याद रखा chameleon, and T R Y से आपने याद रखा ट्री लिजार्ड भी इसको कहा जाता है। ब्रिंग से आपने याद रखा वन गैरस और इसको क्रेट कहते हैं, ये थोड़ा सा याद रखना होगा आपको। टेस्टर के टी ई एस से आपने याद रखा टेस्ट्यूडो, एंड टी ओ आर से आपने याद रखा टॉर्टस, एंड वाइपर से आपने याद रखा वाइपर जिसको हम वाइपेरा भी कहते हैं, क्रोको से आपने याद रखा क्रोकोडाइलस जिसको हम क्रोकोडाइल भी कहते हैं, एंड कॉलेज के सी ओ एल एल ई से आपने याद रखा कैलोट्स, एंड इसको कॉमनली क्या कहते हैं, तो जी ई से याद रखना है गार्डन लिजार्ड। नाजा नाजा से आपने याद रखा नाजा जिसको हम कोबरा कहते हैं, एंड हम हैं ऑल इज वेल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो हम है से आपने याद रखा हेमीडैक्टाइलस, और वेल से आपने याद रखा वाल लिजार्ड इसको कहा जाता है, और बीच में आ रहा है ऑल इज, तो ऑल इज को आप बिना स्पेस दिए लिख ली-, लिख लीजिए, तो A double L I G, A G ए टी ओ आर आपको यहाँ पर ऐड करना है, यानी कि ऑल इज से आप याद रखेंगे एलिगेटर, जिसको कॉमनली भी हम एलिगेटर कहते हैं। तो आई होप कि आपने यहाँ पर बहुत सारे examples जो दिए गए हैं Reptilia क्लास के वो आपने इजीली याद रख लिए होंगे। अगर आपको ये लेक्चर बहुत अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करना मत भूलिए, और आपने अगर तक अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।